नमस्कार दोस्तों, Sarkari Bharti में आपका स्वागत है। दोस्तों ये hindi vyakaran का तीसरा वीडियो है और इसमें हम देखेंगे शब्द परिभाषा, भेद और उदाहरण। ठीक है, देखिए hindi vyakaran की जो सीरीज चल रही है इसमें आप अच्छे से hindi vyakaran सीख लो, बाकी जो ट्रिक्स हैं वो सारी चीज़ें हम सीखेंगे, लेकिन मूल रूप से अगर आप अच्छे तरीके से hindi vyakaran सीख लेंगे तो ट्रिक तो यूज़ होती ही होती है एग्ज़ाम में, साथ में आपको अच्छा नॉलेज रहेगा hindi vyakaran के बारे में। कोई भी कुछ ट्रिक के थ्रू जो नहीं, आप बहुत डीप में भी समझा सकते हैं अगर किसी दूसरे को समझाना हुआ तो। हम ट्रिक का भी उपयोग करेंगे, ठीक है, जहाँ ट्रिक का यूज़ होगा। लेकिन शुरुआती तौर पे जैसे मैंने आपको बताया भाषा, स्वर, व्यंजन, शब्द, ये तीसरी वीडियो शब्द, तो शुरुआती तौर से ही आप लोग देखो पूरी hindi vyakaran, मतलब ये हर एक एग्ज़ाम के लिए है, ठीक है। तो चलिए आज का जो है हमारा हिंदी परिभाषा का एक जो है वीडियो है, तो उस पर हम देखते हैं कि पहले परिभाषा किसे कहते हैं, शब्द परिभाषा किसे कहते हैं, ये देखते हैं। तो देखिए, एक या उससे अधिक वर्णों से बनी हुई स्वतंत्र सार्थक ध्वनि शब्द कहलाती है। किसी भाषा में अनेक सार्थक शब्दों का प्रयोग किया जाता है, तब वह एक वाक्य का रूप लेकर पूर्ण अभिव्यक्ति करने में सक्षम हो जाती है। मैंने आपको स्वर व्यंजन पढ़ाया था, बिना जो व्यंजन है बिना स्वर के अपने शब्द को कंप्लीट नहीं कर सकता, पूरा नहीं कर सकता। इस हिसाब उसी तरह जो है एक या उससे अधिक वर्णों से बनी हुई स्वतंत्र सार्थक ध्वनि शब्द कहलाती है। समझ रहे हैं आप? तो जो पूरा एक शब्द बनता है स्वर और व्यंजन से, उनको मिला के पूरा एक जो है शब्द जो है कहलाता है। शब्द की एक परिभाषा है ये। ओके, नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। छोटा छोटा सा चीज़ है, बेसिक बेसिक सा नॉलेज जो है मैं आपको देना चाहता हूँ। और शब्द के भेद जो हैं इसमें हम डिस्कस करेंगे। शब्द के जो भेद हैं ये चार भेद हैं, ठीक है। तो पहला है व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द के भेद, दूसरा जो है उत्पत्ति के आधार पर शब्द के भेद, तीसरा जो है प्रयोग के आधार पर शब्द के भेद, और चौथा जो है अर्थ के आधार पर शब्द के भेद। तो ये हमारे चार जो हैं शब्द के भेद हैं, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको मालूम होना ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि स्टार्टिंग में कोई सा भी आप ग्रामर के बुक लोगे उसमें भी आपको hindi vyakaran की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें भी ये सारी चीज़ें शुरुआती तौर पे लिखी रहती हैं, तो आप इनको जो है अनदेखा ना करें, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कभी भी एग्जाम में पूछ सकता है, इसलिए मैं शुरुआत शुरुआत से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। ओके, तो आपको बोरियत स्टार्टिंग में महसूस होगी कि यार हमें स्टार्टिंग में क्यों नहीं संधि बता देते, स्टार्टिंग में छंद क्यों नहीं बता देता, अलंकार क्यों नहीं बता देते, ठीक है, कहावतें और लेखक, ये सारी चीज़ें क्यों नहीं बताते।
ये स्टेप बाय स्टेप जो है आएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में देख लेते हैं। देखिए व्युत्पत्ति के आधार पर जो है शब्द के तीन भेद हैं। पहला है ऋण शब्द, दूसरा है yogik shabd, तीसरा है योग ऋण शब्द, ठीक है। तो ऋण शब्द जो है, जो शब्द किन्हीं अन्य शब्दों के योग से न बने हों, ठीक है, और किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हों तथा जिनके टुकड़े का कोई अर्थ नहीं हो, वे ऋण कहलाते हैं, यानी ऋण शब्द कहलाते हैं। एग्जाम्पल देख लीजिए, इसके टुकड़े हो पाएंगे, क ल, क ल, इस पर आप देख लो, इनमें जो है क ल प र का टुकड़े करने पर कुछ अर्थ नहीं है इसका, ठीक है, अतः यह निरर्थक है, ठीक है। तो ये जो है हमारे ऋण शब्द कहलाते हैं। yogik shabd देख लेते हैं। yogik shabd किसे कहते हैं? शब्द कई सार्थक शब्दों के मेल से बने हों, यानी जो शब्द कई सार्थक शब्दों के मेल से बने हों वे यौगिक कहलाते हैं। जैसे मैं example देख लीजिए, देवालय है तो दो शब्दों के योग से बना हुआ है, ठीक है, जैसे देव प्लस आलय है ना, संधि विच्छेद जैसे करोगे तो उसमें ये सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। तो ये हो गया हमारा दो शब्दों के जो जो शब्दों के मेल से जो चीज़ें बनी होंगी वो यौगिक कहलाएंगी। जैसे देव प्लस आलय बराबर देवालय, ओके, राज प्लस पुरुष बराबर राज पुरुष, ठीक है। हिमालय का देखिए, मतलब यहाँ पे देखिए, हिम प्लस आलय बराबर हिमालय, देवदूत प्लस सॉरी देव प्लस दूत बराबर देवदूत आदि। तो जो शब्द कई सार्थक शब्दों के मेल से बने हो उनको जो है yogik shabd कहलाते हैं वे, ठीक है। तो ये सभी शब्द दो सार्थक शब्दों के मेल से बने हैं, तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये यौगिक है, ये अकेला है जिसके टुकड़े करने पर कोई अर्थ न निकलता हो, ये हमारा ऋण शब्द है। और जो जो हमारे सार्थक शब्दों से कई सार्थक शब्दों के मेल से बना हो वो जो है हमारा yogik shabd कहलाता है। तीसरा हमारा योग ऋण शब्द है, ठीक है। योग ऋण शब्द जो है वे शब्द जो यौगिक तो हैं किंतु सामान्य अर्थ को न प्रकट कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं, योग ऋण कहलाते हैं। एग्जाम्पल अभी आपको दिखाते हैं, जैसे पंकज, पंकज और दशानन ले लेते हैं। तो पंकज में पंक प्लस ज, तो पंकज का हो गया कीचड़ में उत्पन्न होने वाला, अर्थात कमल का फूल हुआ है ना। सामान्य अर्थ में प्रचलित न होकर कमल के अर्थ को ऋण को, कमर को अर्थ, कमल का जो फूल है उसको दर्शा रहा है, है ना। तो अलग जो है यहाँ पे दिख, बत, आपको दिखाया विशेष अर्थ प्रकट कर रहा है, तो ये हमारा योग रूढ़ होगा। जैसे अंत में पंकज शब्द का योग रूढ़ हो गया, ठीक है। इसी प्रकार द, दस, अब दस माने दस आनन एक तरह से कह सकते हैं, दस मुख वाला, यानी दस, दस आनन माने दस मुख वाला, अर्थात कौन हो गया, रावण, रावण, रावण हो गया। तो ये अलग शब्द जो है अलग अर्थ दर्शा रहा है, यानी पंकज में फूल को दर्शा रहा है और दशानन में जो है रावण को दर्शा रहा है। तो वही बता रहा है कि वे शब्द जो यौगिक तो हैं किंतु सामान्य अर्थ को न प्रकट कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं। सामान्य अर्थ को ये दोनों प्रकट नहीं कर रहे हैं, विशेष अर्थ को यानी तीसरा वाला अर्थ को जो है प्रकट कर रहे हैं, तो ये हमारा योग रूढ़ कहलाता है। अब समझ गए, एक बार मैं फिर से एक कंक्लूजन दे देता हूँ, इसके टुकड़े न किया जा सके, है ना, जिसका अर्थ ना हो वो रूढ़ हो गया, जो दो शब्दों से मेल खा के बना हो वो हमारा yogik shabd हो गया। जो जिसका मतलब जो कोई शब्द आपस में एक तरह से जब आप टुकड़े करके जब उसका उच्चारण करते हो तो तीसरा अर्थ जो है उसमें निकलता है, तो वो हमारा योग, योग रूढ़ शब्द कहलाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा व्युत्पत्ति के आधार पर जो शब्द भेद है। चलिए दूसरा हमारा उत्पत्ति के आधार पर शब्द भेद देख लेते हैं। तो देखिए आपने बहुत पढ़ा होगा तत्सम शब्द, इसमें से क्वेश्चन बहुत पूछता होगा, आपने देखा होगा अपने एग्जाम में कि कौन सा ये तत्सम शब्द है, तद्भव शब्द है, देशज शब्द है, विदेशज या विदेशज शब्द है, ठीक है, विदेशी या विदेशज शब्द है। तो ये सब हमको ढूंढना पड़ता है। तो ये कैसे होगा सारी चीज़ें और भी आगे देखेंगे डीप में, बस स्टार्टिंग में थोड़ा सा आप देख लो कि क्या होता है। तो जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के लिए गए हैं वे तत्सम कहलाते हैं, ठीक है। तो संस्कृत भाषा से सेम अग्नि मिलेगा, क्षेत्र मिलेगा, वायु मिलेगा, रात्रि मिलेगा, सूर्य मिलेगा आदि। तो संस्कृत के जो शब्द ज्यों का त्यों लिए गए हैं वो हमारे तत्सम शब्द कहलाते हैं। अब तद्भव शब्द आते हैं। तद्भव शब्द क्या होता है? जो शब्द रूप बदलने के बाद संस्कृत से हिंदी में आए हैं वे तद्भव कहलाते हैं। बहुत छोटा सा आसान शब्द में है, एकदम आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो जैसे में आग, आग जो होता है वो अग्नि का जो हमारा संस्कृत है, खेत क्षेत्र का है, रात रात्रि का है, सूरज सूर्य का है। तो ये जो है हमारे तद्भव शब्द कहलाते हैं। अब देशज शब्द देखते हैं। देशज शब्द जो है, जो शब्द क्षेत्रीय प्रभाव के कारण परिस्थिति व आवश्यकता अनुसार बनकर प्रचलित हों, ठीक है। ये बहुत सिंपल सा हिंदी में है, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी शब्द जो है क्षेत्र के कारण जो परिस्थिति व आवश्यकता के अनुसार जो है बनकर प्रचलित हो जाए वे देशज शब्द कहलाते हैं। जैसे में पगड़ी, गाड़ी, थैला, पेट, खटखटाना, ठीक है, ये सारे जो है हमारे देशज शब्द हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारा विदेशी या विदेशज शब्द। तो देखिए ये जो है विदेशी जातियों के संपर्क से उनकी भाषा के बहुत से शब्द हिंदी में प्रयुक्त होने लगे हैं, ठीक है। ऐसे शब्द विदेशी अथवा विदेशज कहलाते हैं। जैसे जो अंग्रेज आते थे तो इंग्लिश में जो चीज़ें बोलते थे उसको सेम हिंदी बोलते समय वही चीज़ें कुछ इंग्लिश में, जैसे कभी-कभी आप लोग नहीं बोलते, जैसे स्टेशन पे जाते हो, है ना, स्टेशन हमारा एक इंग्लिश है, कहते हैं हम स्टेशन पे जा रहे हैं, ठीक है। तो जैसे example में जैसे है स्कूल, अनार, आम, कैंची, अचार, पुलिस, टेलीफोन, रिक्शा आदि, तो ये हमारे विदेशी विदेशज शब्द हैं, ठीक है। तो ये सिंपल एक छोटा सा एक ओवरव्यू मैं आपको, ओवरव्यू का मैं आपको समझा रहा हूँ पूरी जो है एक छोटी सी वीडियो में पूरी शब्द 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 के भेद, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो आप इसको देख लीजिए, एक बार समझ लीजिए, बाकी तत्सम तद्भव देशज ये सारी चीज़ें हम देखेंगे डीप में। लेकिन शब्द के जो भेद है अगर आपसे पूछा जाए तो चार भेद भेद है, आप कह सकती हो तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द, विदेशी या विदेशज शब्द, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। देखिए ये आपको पता होगा, बिना इसका यूज़ किए आप जो है ग्रामर, ग्रामर जो है इसी पे डिपेंड है, ठीक है। इंग्लिश ग्रामर देख लो, हिंदी ग्रामर देख लो, ठीक है। तो इंग्लिश में अपना नाउन प्रोनाउन ये सारी चीज़ें होती हैं, बाकी हिंदी में यही सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो प्रयोग के आधार पे जो शब्द के भेद है जो प्रयोग किए जाते हैं, इसका definition नहीं बताएंगे, आप बस जान लो अच्छे से, ठीक है। वो संज्ञा होता है, आप लोगों को पता होगा नॉर्मल, एक बार देख लो। संज्ञा होता है, सर्वनाम होता है, विशेषण होता है, क्रिया होता है, क्रिया विशेषण होता है, संबंध बोधक होता है, समुच्चय बोधक होता है और विस्मयादि बोधक होता है, ठीक है। तो ये हमारे जो हैं प्रयोग के आधार पे शब्द के भेद हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब देख लीजिए, सार्थक की दृष्टि से जो शब्द भेद है दो हैं, sarthak shabd, nirarthak shabd, ठीक है। तो sarthak shabd किनको किनको कहते हैं? जिन शब्दों का कुछ न कुछ अर्थ हो वे sarthak shabd कहलाते हैं, ठीक है। समझ गए? कोई शब्द का कोई अर्थ निकलता हो वो sarthak shabd होता है। जैसे रोटी, पानी, ममता, ठीक है, डंडा आदि, ठीक है। तो इन इन सब को जो है हम sarthak shabd कहते हैं, ठीक है। जैसे रोटी में सिंपल सा example बताएं, रोटी क्या है? खाने के लिए है, पानी जो है पीने के लिए है, ममता प्यार जो होता है अपनी माता पिता से सब लोग करते हैं जो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है जिसका अर्थ निकलता हो कुछ ना कुछ, वो है हमारे sarthak shabd. nirarthak shabd, nirarthak shabd है जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता है वे शब्द निरर्थक कहलाते हैं। जैसे रोटी वोटी, आप लोग नहीं बोलते रोटी वोटी, पानी वानी, डंडा वंडा, इनमें वोटी वानी वंडा ठीक है, आदि जो है इसके जो है इसका कोई अर्थ नहीं है, ये हमारे nirarthak shabd कहलाते हैं। ठीक है, तो ये हो गए हमारे अर्थ की दृष्टि से शब्द के भेद हो गए। ठीक है, नेक्स्ट हमारा वाचक शब्द होता है। तो ये देखिए हम लोग पढ़ेंगे अच्छे से आने वाली वीडियोस में अच्छे से। जैसे जातिवाचक शब्द हो गया, अब नहीं पूछता कौन सा शब्द है ये, ठीक है, तो जातिवाचक शब्द हो गया, गुणवाचक शब्द हो गया, विशेषण, क्रियावाचक शब्द हो गया, द्रव्य वाचक शब्द हो गया। तो ये जो है हमारे वाचक शब्द कहलाते हैं। ये शब्द में ही काउंट होते हैं। ये पूरा शब्द की वीडियो बनी हुई है, तो पूरा जो है हम लोग जो है शब्द के बारे में ही बात कर रहे हैं, ठीक है, कहीं अलग से कोई चीज़ नहीं बताया जा रहा है। ठीक है, तो ये हो गए पूरे कंप्लीट shabd ki paribhasha, भेद और उसके example. ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इसी तरह से जो है हिंदी की पूरी व्याकरण सीरीज आपको इस चैनल पे मिलेगी। और साथ में साथ जितने भी गवर्नमेंट जॉब आते हैं उनके जो है प्लान, स्ट्रेटजी, और साथ में आपको बता दूं जो वीडियो जिस जो चैप्टर वाइज आप लोगों को बनती है यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा, सारी वीडियोस मिल जाएंगी, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और एक चीज़ और मैं आपको बोलूँगा, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप जो ग्रुप जो है ज्वाइन जो है ज़रूर कीजिएगा। आप लोग डिस्क्रिप्शन में उसका जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर, अगर टेलीग्राम नहीं है तो डाउनलोड कर लीजिए, अगर है तो आप ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम, क्योंकि वहाँ पे आप लोगों को डेली क्वीज, करंट अफेयर, आप लोगों को जो यूज़फुल नोट्स हैं वो आपको वहाँ पे मिलेंगे। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.